ओम शंति आज भया दूज है और भया दूज की बहुत बहुत मुबारखों मुबारखों इसके पीछे भी एक पौरानिक कथा जरूर है कि एक बार यमराज को लगा मैं अपनी बहन यमना से मिलने जाता हूँ और जब वो वहाँ पहुचा तो यमना को उसने नदी के किनारे पाया बड़ा खुश हुआ यमना भी अपने भाई को देखकर इतनी खुश हुगई कि वो उसके अपने घर ले आई उसको तिलक दे करके भोजन कराया और भोजन करके जब यमराज ने कहा आज के दिन मैं तुम्हें कोई वर्दान देना चाहता हूँ मांगो जो मांगोगी मिल जाएगा तब उसने कहा कि आज के दिन जो बहने प्यार से अपने भाई को भोजन करवाती है वो कभी तुम्हारा द्वार न देखे आज के दिन न देखे और ये वर्दान देते हुए यमराज वहां से विदाई लेते हैं वास्तों में महाकाल तो परमात्मा को ही कहा जाता है और इसलिए महाकाल जब इस संसार में आते हैं तो सभी आत्में जिस जिस चोले में है वो सब उसके संतान है और संतान होने के नाते हम सभी आपस में भाई बहने ही है एक परमात्मा के संतान के रूप में भावात ये है कि हर भाई दुनिया की हर नारी को एक बहन के रूप में इस दृष्टी से व्यावार करें ऐसी शुब दृष्टी स्रेष्ट दृष्टी जब रखे हर बहन को अपनी बहन समझ करके उसके साथ सद व्यावार करें तबी तो गती सरेश्ट होगी तो आज का त्यवहार बहुत मर्म लिये हुए है कि जहां हर नारी की प्रती सम्मान की भावना हो इसलिए ये एक दैहिक नाता ना हो लेकिन आत्मिक नाते से हर बहन की सुरक्षा के लिए प्रती बत्त हो जाए इन्ही शुब वचनों के साथ भाविद दुज की बहुत बहुत मुबारक हो मंगल कामना हो आपके लिए भी सदा आपका आयुश्य बड़ा हो सदा आप शुब कर्म करते रहो और सदा सर्व की रक्षा करते हुए इस संसार को भै मुप्त करते चले और सत्यूगी दुनिया को हम साकार करें इन्ही शब्दों के साथ ओम शान्ति देए